हाई, वेलकम टू मुबेल रिपेरिंग टूटोरियल आज हम S3 i9300, Samsung S3 i9300 का EMMC IC चेंज करेंगे देखो, ये heat resistant tap लगाया है, पस्ट वो लगाना है ये tap लगाना है, IC का चार सेड में भी लगाना है चार तरफ लगा के, इसको बाद ये liquid है, BGA IC Removing Liquid ये liquid IC का सेड में, चार सेड में भी ही लगाना है देखो, ऐसा लगाना है ये IC का गम को soft करेगा ये लगा, ये लगा ये, लगादिया, 4 सेड में भी हम लगादिया, ये पाँच मिन्ट हम ऐसाए रखना पड़ेगा, पाँच और देश मिन्ट आए रखनापड़ेगा, उसका बाद यह होटर गंड से हीट करके गम निकालना पड़ेगा वह हम दिखाएगा यह है नया इम्मसी आईसी 16GB S3 I9300 का प्रोग्राम किया वाला इसी है नया है यह हम लगा रहेंगे उसमें यह भी बाहर रखेंगे हम अभी यह हम ओटर गंड से ओव लिकड डाल दिया सेड में हम हीट करेंगे देखो आईसा हीट करना है इसको बात हम गंग को निकालेंगे आईसा त्यूजर से नहीं त्यूजर से नहीं त्यूजर से नहीं से निकलना है आई केरफुली निकलना है त्यूजर सब बोर्ड में टेच नहीं होना बोर्ड का ट्रेक प्रिंट सब निकल जाएगा नहीं त्यूजर आप केरफुली निकलना है गंको ऐसा चार सेड में भी अप निकलना है और यह वीडियो के नीचे नहीं त्यूजर सेड में बई मुबेईल रिपेरिंग टूटोरियल करके रहेगा उसमें आप क्लिक इका तो डाएरक्ट टूटोरियल चैनल में जाएगा टूटोरियल चैनल में बहुत टूटोरियल वीडियोस है वो सब आप देखने हैं और लाइक करना और शेयर करना अभी देखो अम आल्मोस्ट गम निकाल दिया है वो गम निकालने के बाद सेड का गम निकालने के बाद और एक बार ये लिकड चार सेड में लगाना है तोड़ा आईसी का नीचे को गम को सोफ्ट करेगा अभी लगाने के बाद पांच मिंट आप बॉर्ड को ऐसे रखना पड़ेगा पांच मिंट वीटिंग में है उसका बाद हम ये मधर बॉड को बॉड स्टैंड में फिक्स करेंगे दे को ऐसा बॉड स्टैंड में फिक्स करना है IC निकालने का टाइम शेक नहीं होना बॉर्ड शेक नहीं होना इसके लिए टाइट में वो फिक्स करना है बॉर्ड स्टैंट में फिक्स करना है इसका बाद हम मोटर गंड से वो IC को हीट करेंगे इसी को हीट कर रहा है देख आईज़ा आईज़ा ओटर गंड को शेक करके हीट करना है इसका बाद हीट हुआ करके मालूम हो गया तू पुल्ड हीट वाना है लेड सब हीट हो गया मालूम हुआ तो आपको ब्लाइड इसी के नीचे लगा के ऊपर कीचने पड़ेगो वो नीचे सेड में अच्छा से ब्लाइड डाल सकता है देखो ऐसा तोड़ा ऊपर कीचने है यह केरफुली करना के काम है इसी का ट्रेक सब ने याना इसी का ट्रेक सब ने याना अभी आईसी हम निखाल दियां उसका बाद क्लीन करना है आईसी का नीचे भी गम रहेगा वो गम सब हम शॉल्डरिंग आयंड से क्लीन करना है और लेड सब क्लीन करना है बूड में है जो लेड वो क्लीन करना है वो अच्छा से क्लीन करना है ये गम भी उदर नहीं रहे ना अज़ा कुछ है तो नया इसी नहीं बैटेगा अच्छा से अच्छा से क्लीन कर दिया अभी लेड को अभी सीधा करेगा बूड में जो हे कनक्शेन इस लेड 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 वो अच्छा से सीधा रहना स्ट्राइट एक बूल भी उपर नीचे नहीं याना स्ट्राइट में क्लीन करके नहीं आइसी नहीं बैटेगा झाल स्ट्राइट झाल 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 और चानल में एक सस्क्राइब बटने रड कलर का वो आप क्लिक किया तो आप सस्क्राइब हो जाएगा आप सस्क्राइब होने के बाद टुटोरिल चानल में आते ही नया नया वीडियो से आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा अभी हम नया इसी को बिटाएंगे यह पाले जो पोशिशन में था वो पोशिशन में लगाना है पोशिशन देखना है इसका पोशिशन देखने के लिए इसी है आइसी के नीचे बोल एक कॉर्णर में ज्यादा रहेगा और वो कॉर्णर में लगाना है बोड में भी ऐसी सेम सेम ट्रैक रहेगा अभी ऐसी के ऊपर ऐसा हीट करना है थोड़ा हीट करने के बाद थोड़ा भी बाइटा जैसे लगाया तो आपको देखो भी थोड़ा फ्लेक्स लगा सकता है नहीं बैटा है तोड़ा एक पॉइंट बैट गया मालूम पड़ा तो तोड़ा ज्यादा फ्लेक्स लगाएट करना पड़ेगा आप पॉशिश्चन वो करक्ट्रिब कैसा है वो इसा ही लगाना है अदर बोर्ड में मेंशन किया है पूसेशन सब अभी हीट करेंगे हीट करके तोड़ा बैट गया मालिम हुआ तो हम फ्लक्स लगाएंगे तोड़ा ज्यादा फ्लक्स लगाएंगे चार सेड में चार सेड में भी फ्लक्स लगाएंगे चार सेड में देखो वियाम फ्लक्स ज्यादा लगाया है अभी आवर एक बार हम हीट करेंगे होट बिंट से एक बार आईसी को शेक करेंगे देखो हीट करके तोड़ा शेक करना है तो अच्छा अच्छा से बोड में बैट गया देखो शेक कर दिया अभी तोड़ा हीट तंड़ा होना है अच्छा बार हम बोड स्टैंड से मदर बोड को निकालेंगे यह हीट रेसिस्टेंट टैप निकालेंगे अभी हम छेक करेगा यह हो गया है क्या नहीं हुआ है क्या छेक करेंगे यह के फोड में डावलोड मोड में आ जाएगा फिर हम फ्लेश करना है एक एक पॉण फुल ओन आ जाएगा देखो अभी हम यह सब फिट करेंगे LCD को फिट करके चेक करेंगे अभी यह यह डावलोड मोड लेखाने का लगाया तो डॉलोड मोड में आ जाएगा ब्लाइक स्टिकर लगाया है इसके लिए नहीं दिख रहे एक एक टाइम वाइट डिस्प्ले आ जाएगा ड्वाइट डिस्प्ले मतलिब वो डॉलोड मोड है करके है वी देखो ऐसा बटन से भी हम डॉलोड मोड कर सकते है देखो आगया यह थोड़ा उल्टे रहेगा यह एक एक में सीधे रहेगा यह फ्लैश करने के बाद यह सीधा आगया यह एक एक इतने यह एक बाइब बाइब